Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian Medical Lecture. Guys बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज Jaundice से रिलेटेड डिस्कस करने वाले कि Jaundice क्या होता है, उसकी दवाइयाँ कैसे हम लोग देते हैं, दवाइयों के बारे में भी डिस्कस करेंगे, पूरी मेडिकेशन। बट Jaundice है क्या, कारण क्या है, कोज क्या है, सिम्टम्स क्या है, बेसिक बीमारी के बारे में, फिर उनकी दवाइयों के बारे में समझेंगे। आइए समझते हैं Jaundice आपका एक्चुअल में क्या होता है। देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है Jaundice जो होता है हमारा सिंपली Jaundice जिसे हिंदी में हम पीलिया कहते हैं, पीलिया का क्या कारण होता है। Jaundice is a condition, jaundice एक ऐसी कंडीशन होती है जो change the colour of skin, eye, urine which is called jaundice. बोलना है कि जो पीलिया होता है एक प्रकार की ऐसी अवस्था होती है जिसमें हमारी आंखें, स्क्लेरा जो व्हाइट वाला पार्ट है ये, और यूरिन पूरी तरह से पीली आने लगे, पीली हो जाए, उसे हम लोग Jaundice का नाम देते हैं। Jaundice is mainly due to increase condition of bilirubin, hyperbilirubnemia. ये पॉइंट को आप जरा सा फोकस कीजिएगा जरा यहाँ पे, वन मिनट गाइस, मैं इसको, अ, थोड़ा अच्छे से ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं इस चीज को बता रहा हूँ आपको कि ये Hyper bilirubnemia का मतलब क्या होता है। जब भी देखो Bilirubin एक येलो कलर का पिगमेंट है, येलो कलर का पिगमेंट है, पीले कलर का दिखता है, अगर उसकी मात्रा ज्यादा बढ़ जाए तो Hyper bilirubnemia या Jaundice के नाम से उसको सिंपली हम लोग बोलते हैं। देखिएगा, it is mainly due to increase condition of bilirubin, hyperbilirubinemia. Bilirubin is a yellow colour pigment, ठीक है। जब भी Bilirubin की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी तब आपको Jaundice होगा। नॉर्मल जो कंडीशन होती है Bilirubin की जो सामान्य मात्रा होती है, ध्यान रखिएगा 0.1 से लेकर 1.0 mg per decilitre, but it is increase during the jaundice, ठीक है। समझिएगा कि एक सामान्य अवस्था में जो Bilirubin की सामान्य मात्रा हमारे शरीर में होनी चाहिए वो कितनी होती है, 0.1 से लेकर 1.0 तक mg पर डेसीलीटर इतनी होनी चाहिए। पर अगर हमें पीलिया हो गया, हमें Jaundice हो गया, तो Bilirubin का लेवल बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, लगभग 2.0 से लेकर 3.0 तक, फिर और भी बढ़ जाता है, 3% Jaundice है, 4% Jaundice, ये परसेंट इसी से बोलते हैं, मतलब कि 3 पॉइंट बढ़ गया, 4 पॉइंट बढ़ गया, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग हम लोग Jaundice को डिटेक्ट करते हैं। स्क्रीनशॉट लीजिए आप लोग, तब तक मैं आगे बढ़ता हूँ। आते हैं हम लोग कॉजेस ऑफ Jaundice, यानी कि पीलिया है उसका क्या कॉजेस है, उसका कारण क्या है, ठीक है। पीलिया का Bacterial infection, सिंपली बात है, यदि आपको किसी प्रकार का Bacterial infection हुआ है तो Bacterial infection में आपको हो सकता है। इसके अलावा आपको वायरल infection, कोई वायरस से रिलेटेड संक्रमण हुआ, देखो ये लीवर को इफेक्ट करता है, जब भी लीवर इफेक्टेड होगा तब आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। एनीमिया, एनीमिया मतलब आपके शरीर में रक्त की कमी आ जाना, ठीक है, इससे भी हो सकता है। जैसे हीमोलाइटिक एनीमिया होता है, उससे हमें लोग पीलिया कह सकते हैं। हीमोलाइटिक एनीमिया में क्या होता है, हीमोलाइटिक एनीमिया में बहुत ज़्यादा ब्लड टूटने लगता है, उसकी वजह से येलो कलर भी डेवलप होता है। Auto immune disease, auto immune disease में भी हो सकता है।
ड्रग टॉक्सिसिटी यानी कि कोई दवाइयाँ खाई है उनने नुकसान कर दिया हो, जहर का काम कर दिया हो। ये कुछ कारण होते हैं गाइस बेसिक बेसिक जो आप ध्यान रखना है कि भैया Bacterial infection हो सकता है, Bacterial infection के अलावा वायरल Infection हो सकता है, एनीमिया हो सकता है। आगे बढ़ता हूँ, सिम्टम ऑफ Jaundice. देखो दवाइयों के बारे में डिस्कस करेंगे, पर ये बेसिक चीजें जो हमें आना चाहिए समझ में। सिम्टम ऑफ Jaundice में yellow colour of skin and urine, eye और नेल्स, यानी कि स्किन, आंखों और यूरिन का पीला हो जाना, ये सिम्टम्स आएगा। एब्डोमिनल पेन, पेट में व्यक्ति को दर्द रहेगा, एकदम भरा भरा पेट लगेगा, ठीक है। वोमिटिंग एंड नोजिया, व्यक्ति को जी घबराना, उल्टी होना, ये चीजें हो सकती है। डायरिया, व्यक्ति को दस्त लग सकता है। और हेवी फीवर, यानी कि व्यक्ति को बहुत ज़्यादा बुखार इसमें आएगा। जब मेडिकेशन स्टार्ट करते हैं तो बुखार तो रिकवरी हो जाती है, फीवर में रिकवरी मिलती है, परंतु Jaundice में थोड़ा स्लो स्लो ही इम्पैक्ट पड़ता है उस पर। स्क्रीनशॉट लो, आगे बढ़ता हूँ तब तक। Types of jaundice, jaundice के मुख्य हमको प्रकार समझने, जब तक हम Jaundice के टाइप नहीं समझ पाएंगे, कोई पेशेंट आया, कोई मरीज आया, जब तक आपको नहीं पता है कि मरीज को किस प्रकार का Jaundice है तब तक आप Treatment नहीं बता सकते। पहले आपको Jaundice का कारण यानी कि उसके प्रकार से उसका कारण समझ में आएगा आपको, ठीक है। देखिए जैसे कि होता है pre hepatic jaundice, hepatic jaundice जिसे हिपेटोसेलुलर Jaundice भी कहते हैं, पोस्ट हिपेटिक यानी कि ऑब्स्ट्रक्टिव Jaundice. अब आपको ये तीन प्रकार को मैं डिटेल से बताऊंगा, इसको समझने के बाद भी आप मेडिकेशन को समझ। देखो हिपेटिक का मतलब होता है हिपेटोसाइट एक कोशिका होती है जो कि हमारे लीवर के भीतर होती है, ये चीज ध्यान रखना। हिपेटोसाइट is a cell जो कि लीवर के अंदर मिलेगी। प्री हिपेटिक यानी कि सेल के बाहर कोई दिक्कत है, हिपेटिक मतलब सेल में दिक्कत है, लीवर की कोशिका में दिक्कत है। पोस्ट हिपेटिक मतलब लीवर के बाद में आने वाले अंगों में कोई ना कोई प्रॉब्लम है, है ना। आगे बढ़ता हूँ, सबसे पहले जो आता है हमारा प्री हिपेटिक Jaundice, ठीक है। प्री हिपेटिक Jaundice क्या होता है देखिएगा। In pre hepatic jaundice liver are properly working but before the liver blood cell are destroying so much amount due to any reason and increase the volume of bilirubin which is called yellow colour pigment. देखिए इसका मतलब समझिएगा कि जो आपका प्री हेपेटिक Jaundice है, प्री हेपेटिक Jaundice में क्या हो रहा है कि आपके लीवर के पहले कोई दिक्कत है, मतलब Jaundice पीलिया है, आप बोलते पीलिया तो है पर पीलिया लीवर की बीमारी इसलिए हो रहा है, ऐसा नहीं होता है। लीवर के पहले भी दिक्कत है की वजह से पीलिया हो सकता है, ठीक है। जरूरी नहीं कि लीवर में ही दिक्कत हो तभी आपको पीलिया हुआ हो, ये चीज आप ध्यान रखना। ये कभी भी कंफ्यूजन मत रहना कि लीवर पीलिया हुआ तो लीवर की इला-, लीवर का इलाज कर दो, ऐसा नहीं होगा। पीलिया हुआ क्यों है वो आपको समझना पड़ेगा। तो ये बोल रहा है जो प्री हेपेटिक Jaundice एक विशेष प्रकार का पीलिया होता है जिसमें कि लीवर तो पूर्ण रूप से कार्य करता है, हमारा लीवर एकदम ठीक रहता है, परंतु लीवर के पहले किसी भी कारण से रक्त कोशिकाएं ज्यादा टूटती है और इस वजह से इस अवस्था में Bilirubin की मात्रा भी बढ़ जाती है, जो कि पीले कलर का वर्णक है। देखो Bilirubin कहाँ से बनती है? जो हमारी ब्लड सेल है, आरबीसीज है, ये टूटेगी, हीमोग्लोबिन टूटेगा तो हीमोग्लोबिन टूट के Bilirubin बनती है और ये नॉर्मली लीवर के अंदर होता है, ठीक है, लीवर के अंदर Bilirubin बनती है। अगर मान लीजिए बेचारे लीवर की कोई गलती नहीं, लीवर अपना काम प्रॉपर कर रहा है, अगर ब्लड में कोई Infection आ गया है, ब्लड में कोई संक्रमण हो गया है, वो बैक्टीरिया वो सेल्स को तोड़ रहा है, ऑटो इम्यून डिसीज हो गई है, इम्यून सिस्टम में दिक्कत है, उसकी वजह से सेल टूट रही है, उसकी वजह से पीलिया हुआ है और हम इलाज लीवर का कर रहे हैं, तो क्या इंपैक्ट होगा? नहीं, क्योंकि प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम ब्लड में। तो आपको पहले समझना ये होगा कि एक्चुअल में प्रॉब्लम मरीज को कहाँ पे है, लीवर में दिक्कत है कि लीवर के बाद में दिक्कत है कि लीवर के पहले दिक्कत। तो इस तरह के प्री हेपेटिक। अब इसको पहचानो कि सब बोलोगे सर आप बोल तो दिया है, कैसे पहचाने? भैया आप लीवर की स्पेसिफिक एलएफटी करवा सकते हो जिसमें लीवर एकदम परफेक्ट काम करता हुआ दिखेगा, पर फिर भी Jaundice आएगा, मतलब लीवर में दिक्कत नहीं है। और कुछ लीवर का आप सिटी करवा सकते हो, एब्डोमिनल आप करवा सकते हो, एब्डोमिनल की होल सिटी स्कैन भी करवा सकते हो और यूएसजी से भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि लीवर ठीक है या नहीं है। प्री हेपेटिक Jaundice क्या होता है? Pre hepatic jaundice may be due to कुछ कारण से हो सकता है, जैसे Bacterial infection हुआ और वायरल Infection हुआ, आपके शरीर में कोई बैक्टीरिया का संक्रमण हो गया, कोई वायरल का संक्रमण हो गया, तब आपको ये हो सकता है। और ड्रग टॉक्सिसिटी, यदि आपके शरीर में किसी प्रकार की ड्रग टॉक्सिसिटी हो गई हो, यानी कि दवाई का जहर का तरह काम कर रही हो, तब भी आपको ऐसा हो सकता है प्री हेपेटिक Jaundice. आगे बढ़ता हूं, अब आता है आपका हेपेटिक Jaundice. हेपेटिक Jaundice क्या होता है वो समझिएगा। Hepatic jaundice is due to dysfunctioning of hepatocyte cell which is present in liver. Due to this reason increase the level. वही बात है, इस प्रकार के पीलिया में जो हेपेटिक Jaundice है ना, उसमें आपके लीवर में दिक्कत है, लीवर की कोशिकाएं ढंग से काम नहीं कर रही है, वो ज्यादा Bilirubin तोड़ रही है, इस वजह से आपको दिक्कत देखने को मिलेगी। इसमें उपस्थित हेपेटोसाइट कोशिकाएं ठीक प्रकार से कार्य नहीं करती है, इस अवस्था में Bilirubin की मात्रा मात्रा बढ़ जाती है। अब Bilirubin बढ़ रही है, हेपेटिक सेल की वजह से बढ़ रही है, इसलिए हेपेटोसेलुलर Jaundice या हेपेटिक Jaundice के नाम से जानते हैं इसको। इसके कुछ कारण हो सकते हैं हेपेटिक Jaundice के। क्या कारण हो गया? Viral hepatitis, hepatitis B virus आपने सुना हो, हेपेटाइटिस की बीमारी हो गई, हेपेटाइटिस बी वायरस हो गया, तो ये लीवर में अटैक करता है, उसकी वजह से हो सकता है। ड्यू टू अल्कोहल, बहुत ज्यादा कोई व्यक्ति दारू वारू अल्कोहल वगैरह सेवन कर रहा है तब भी हो सकता है। ये चीज ध्यान रखना है, दो इंपॉर्टेंट रीजन है, वायरल हेपेटाइटिस और ड्यू टू अल्कोहल ड्रिंक वगैरह करेगा तो। अब आता है आपका पोस्ट हेपेटिक Jaundice, यानी कि लीवर कोशिका के बाहर बाद में आने वाले अंगों में कोई दिक्कत है, जैसे कि post hepatic jaundice, sorry post hepatic jaundice due to blocking of bile duct, bile duct के बंद हो जाने पर, also block का पैंक्रियाटिक डक्ट, पैंक्रियाटिक डक्ट के इसमें होता क्या है, जब आपकी जो बाइल डक्ट और पैंक्रियाटिक डक्ट बंद हो जाएगी, इस इस अवस्था में पर्याप्त मात्रा में बाइल जूस और पैंक्रियाटिक जूस नहीं मिलेगा, और जब ऐसा होगा मिल पाता, इस अवस्था में Bilirubin की मात्रा बढ़ जाती है, तो Bilirubin का लेवल वो हाई कर देगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग डायग्नोसिस के ऊपर। सिंपली बात, Jaundice में आप कौन कौन से टेस्ट करवाने चाहिए। एक सबसे पहला होता है एलएफटी, लीवर फंक्शन टेस्ट, जिसमें Bilirubin भी आती है और भी अदर बहुत सारी चीज़ें एल एलएफटी में आता है आपका जो Sgot, Sgpt, ये सारी चीज़ें इसमें आती है। सीबीसी टेस्ट आप करवा सकते हो, कंप्लीट ब्लड काउंट जिसे बोलते हैं हम लोग। Bilirubin टेस्ट आप करवा सकते हो, ठीक है, अलग से करवाना। यूरिन एग्जामिनेशन, यूरिन अगर निकाल के पता करेगा तो फिजिकल एग्जामिनेशन पता लग जाएगा पीली है, उसमें आपकी Bilirubin की लेवल बढ़ा हुआ मिलेगा। सीटी स्कैन, आप पेट का एब्डोमेन सीटी करवा सकते हो, उससे भी पता कर सकते हो आप। एमआरआई बहुत रेयर में करते हैं, ठीक है, जब बहुत ज़्यादा डाउटेबल केस रहता है तब। ये कुछ टेस्ट है जो कि डायग्नोसिस के लिए हम लोग करते हैं। How to control jaundice, देखो दवाइयों के ऊपर बढ़ रहा है अब हम लोग। अब Jaundice को आप कैसे कंट्रोल कर सकते हो? स्टार्ट मल्टीविटामिन Tablet, कमजोरी आ जाएगी तो मल्टीविटामिन तो लेना ही है आपको। फोटोथेरेपी बाय सनलाइट, फोटोथेरेपी क्या होती है, बच्चों को जब जन्म लेते हैं तब उनको थोड़ा बहुत पीलिया रहता ही है, तो उसे एक मशीन में रखते हैं, ठीक है, फोटोथेरेपी में रखते हैं हम लोग। फोटोथेरेपी में क्या होता है, उसको फोटोथेरेपी से बहुत जल्दी रिकवरी मिलती है। ऐसे हम लोग धूप में जब भी Jaundice होता है धूप में बैठने से बहुत जल्दी रिकवरी मिलेगी। फ्लूइड मैनेजमेंट, देखो शरीर में बहुत ज़्यादा पानी की कमी आ जाती है, तो जितना ज़्यादा पानी पी सकते हो आप पानी पियो। एंटीबायोटिक आप देना है आपको, एंटीवायरल Medicine देना है, और इनको हम लोग डिटेल से समझेंगे कि कौन सी Tablet कैसे देना है कैसे नहीं देना है। आगे बढ़ता हूँ, सबसे पहले Treatment में आती है आपकी Tablet का नाम है यूडीलिव Tablet. ये बहुत ही जल्दी और बहुत ही अच्छा इफेक्ट करती है यूडीलिव Tablet. कुछ इस तरह की Medicine होती है, ठीक है। यूडीलिव Tablet के अंदर सिंपली जो कंपोजिशन होता है वो होता है अरसो डीऑक्सीकोलिक एसिड, अर्सोडिकोलिक डीऑक्सीकोलिक एसिड जो इसके अंदर कंपोजिशन पाया जाता है। ये लीवर में हुए संक्रमण को बहुत जल्दी ठीक कर देता है। जो अर्सोडिकोलिक डीऑक्सीकोलिक एसिड है ये बहुत जल्दी जो लीवर है उसमें जो कोई Infection वगैरह हुआ है उसमें बहुत जल्दी इफेक्ट करता है। इसका जो डोजेस की बात करूँ यूडीलिव की, तो 300 सौ एम जी की बीडी। देखो ये यूडीलिव बहुत फेमस नाम है इसलिए मैं इसको बता रहा हूँ। बाकी अगर आपको अर्सोडिऑक्सीकोलिक एसिड की Tablet बहुत सारे नाम, जैसे कि हिपाकाइन के नाम से भी मिलती है, हिपाकाइंड के नाम से मिलती है, उसमें भी अर्सो डीऑक्सीकोलिक एसिड ही होता है, कंपोजिशन सेम होता है, बाकी दूसरे नाम से आपको बहुत सारे नाम से मिल जाएगी। आपको मेन कंपोजिशन का ध्यान रखना। ये Tablet को सबसे पहले Jaundice वाले पेशेंट को दिन में दो बार ये Tablet तीन सौ एम जी की Tablet बीडी दी जाती है, ये चीज ध्यान रखना। आगे बढ़ता हूँ, अब देखो डुफालेक्स Syrup ये क्यों देते हैं, इसका कंपोजिशन लैक्टुलोज होता है। अब बोलोगे सर आप डुफालेक्स बता रहे हो, इससे तो लेट पोटी वोटी आती है, तो पोटी आना मतलब आपका पेट साफ होना, और जितना ज़्यादा आपका पेट साफ होगा उतना ही जल्दी आपका Jaundice रिकवरी मिलेगी। ये चीज़ आप ध्यान रखना, इस पॉइंट को नोट करना। आपको जितना पेट साफ करना है, इसमें क्या करते हैं ज़्यादातर पपीता खिलाते हैं ताकि व्यक्ति का पेट अच्छे से साफ हो। और एक चीज़ और है, इसमें हमको ऐसा ऑयली मतलब तेल वगैरह बहुत ज़्यादा अवॉइड करना है। क्यों? क्योंकि Jaundice में हमारा लीवर बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है। देखो चाहे हिपेटिक Jaundice हो या प्री हिपेटिक हो, अब प्री हिपेटिक हुआ तो भी लीवर में जाएगा तो लीवर बेचारा काम करना गड़बड़ करेगा ही सही उसका। तो डुपालेक्स को पाँच एम एल दिन में दो बार Jaundice वाले मरीजों को दिया जाता है, जिससे बहुत अच्छा इसका पेट साफ होने में, और ये कोई नुकसान नहीं करता, ये कोई एक ड्रग नहीं है, इसमें लैक्टुलोज होता है और लैक्टुलोज इज अ शुगर, एक शुगर एक शक्कर होती है, ठीक है। ये बच्चों को भी दिया जाती है, बच्चों में ये जब क्या होता है उनको पेट साफ नहीं हो पाता तब उनमें भी ये जो लैक्टुलोज शुगर है दी जाती है, नो एनी प्रॉब्लम, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती, काफ़ी सेफ ये दवाई मानी जाती है। ड्यूपालेक्स के नाम और भी नाम से मिल जाएगी आपको, लैक्टुलोज ध्यान रखना है सॉल्यूशन। अब एंटीबायोटिक के ऊपर बढ़ते हैं कि हम लोग मरीज को कौन सी एंटीबायोटिक देंगे। देखो सीवियर कंडीशन है तो पेशेंट को एडमिट होना पड़ेगा, और अगर नॉर्मल है, अगर घर पे रिकवरी मिल रही है तो पेशेंट को Tablet वगैरह से, अगर बिल्कुल माइनर सा बड़ा हुआ दिख रहा है तो एंटीबायोटिक Tablet ले सकता है, बट अगर सीवियर है तो मरीज को एडमिट करना पड़ेगा। उस कंडीशन में क्लेवम Injection आता है, बहुत जल्दी इफेक्ट करता है। ये नॉर्मल मैं बता रहा हूँ मैं, यदि आपका Bilirubin बहुत ज़्यादा हाई नहीं है, नॉर्मल ही है, तो आपको Jaundice है, प्रॉब्लम हो रही है एक दो परसेंट, तो आप इसको दे सकते हो, ठीक है। ड्रग का नाम है एमोक्सिसिलिन, कंपोजिशन क्लेवम में एमोक्सिसिलिन आता है, सबको पता है। 1.2 ग्राम में बीडी दिन में मरीज को दो बार इस्तेमाल करना होता है। नेक्स्ट एंटीबायोटिक के ऊपर बढ़ता हूँ, वो होती है मोनोसेफ। मोनोसेफ बहुत अच्छी है, इसके अंदर होता है सेफ्ट्रिएक्सोन सोडियम, कंपोजिशन इसके अंदर जो पाया जाता है सेफ्ट्रिएक्सोन सोडियम होता है। इसको वन ग्राम में बीडी दिन में मरीज को दो बार लगाना चाहिए, काफी अच्छा रिकवरी मिलती है। मोनोसेफ के बाद अगर आपका आप बहुत ज़्यादा Bilirubin तीन परसेंट से अगर अबाव जा रहा है या तीन परसेंट है तो हमको हेवी एंटीबायोटिक चलानी होती है, वो होती है आपकी पिप्जो। पिप्जो यानी कि पिपरासिलिन और टेजोबैक्टम का मिक्स कॉम्बिनेशन। ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है और इससे काफ़ी जल्दी रिकवरी मिलती है। देखिए नाम जो होता है पिप्जो होता है, पिप्जो Injection. अगर इतना Infection है तो पिप्जो के साथ में आपको डेक्सोना भी देना है, ठीक है। स्टेरॉइड यूज करना है ताकि आपको जल्दी रिकवरी मिले, स्टेरॉइड का इस्तेमाल करना है अगर तीन परसेंट से ज़्यादा आपका Jaundice जा रहा है तब। पिपरासिलिन, ठीक है, इसके अंदर जो कंपोजिशन है पिपरासिलिन प्लस टेजोबैक्टम, पिपरासिलिन और टेजोबैक्टम का मिक्स कॉम्बिनेशन होता है पिप्जो, ठीक है, बहुत ही इफेक्टिव है। इसको ये आता है चार पॉइंट पाँच ग्राम में, यानी कि साढ़े चार हजार एम जी का Injection है, बीडी दिन में दो बार इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये काफ़ी इफेक्टिव है गाइस। आपको अगर इतनी चीज़ समझ में आई हो तो आप लोग जल्दी से जाओ मेरे चैनल में और भी चीज़ें देख सकते हो। Thank you for watching guys, आपका अपना Indian Medical Lecture.